मुझे समझाने में थोड़ी सी डिफिकल्टी होगी क्योंकि ये चीज़ जो मैंने आज देखी है, ये मूवी लिटरली एक मूवी नहीं, एक भावना है, एक तरह का जुनून है जो अपने दोस्त को किसी भी परिस्थिति से बाहर निकालने की क्षमता रखता है। तो let's talk about Manjummel Boys. मैं लिटरली इस बात को अभी भी हजम नहीं कर पा रहा हूँ कि ये एक बेस्ड ऑन ट्रू स्टोरी है, यानी कि रियल इंसिडेंट पर आधारित है जो कि 2006 में हुआ था। Manjummel Boys नाम का एक रियल ग्रुप भी है और उन्हीं के ऊपर ये कहानी पूरी बनी है। क्योंकि सेकंड हाफ इस मूवी का इतना ज्यादा खौफनाक है कि आपको एक मिनट का भी टाइम नहीं मिलेगा अपनी नजरें इधर उधर करने का। उसका एक एक मिनट आप इतना सीरियसली देखते हो बीइंग इरिस्पेक्टिव कि यार आपको इस मूवी का क्लाइमेक्स पता है क्या होने वाला है, फिर भी। तो चलो पहले इस घटना की बात करते हैं जो कि घटित हुई थी 2006 में कोडाईकनाल में। वहां पर एक जगह है जिसका नाम है गुना केव और हमारे Manjummel Boys जो कि कोची के रहने वाले हैं वो घूमने के लिए जाते हैं कोडाईकनाल। वहां पर घूमने के लिए बहुत सारी जगह है, पर आखिर में उन्हें जो जगह मिलती है वो होती है गुना केव। रीजन वो सब जानना चाहते हैं वो शूटिंग की लोकेशन जहां पर कमल हसन की मूवी गुना की शूटिंग हुई थी 1991 में। तो वहां काफी जगह घूमने के बाद उन्हें पता चलता है कि एक जगह जो कि रिस्ट्रिक्टेड एरिया के अंदर आती है वहीं आसपास कहीं उस मूवी की शूटिंग हुई थी। तो ये लोग देखने के लिए जाते हैं। खतरनाक है ये लोग जानते हैं, पर फिर भी जाते हैं। अब उस मूवी के अंदर एक गाना हुआ करता था जो कि बहुत फेमस है, अभी आप जाकर देखोगे 10 मिलियन से ज्यादा व्यूज है। कनमनी अनबोडू करके एक गाना हुआ करता था जो कि आपको मूवी के स्टार्टिंग में भी सुनने को मिलता है, बट वो पॉज हो जाता है। अब ये पॉज रिज्यूम कब होगा मैं बताऊंगा आपको। So they just want to discover कि आखिर ये रिस्ट्रिक्टेड एरिया क्यों है, ऐसा क्या है नीचे। तो वो नीचे जाते हैं माहौल चेक करने के लिए, थोड़ी देर घूमते हैं वहां पर, तभी एक घटना हो जाती है। इन 10 दोस्तों में से एक जो दोस्त होता है उसका पैर स्लिप हो जाता है और वो एक गड्ढे के अंदर गिर जाता है। अब वो गड्ढा जो है वो कम से कम 9 फीट गहरा है, ऐसा मूवी के अंदर ही बताया गया है, और उस गड्ढे का नाम है डेविल्स किचन, यानी कि शैतान की रसोई। अब सवाल यहाँ ये भी आता है कि मूवी के अंदर ही दिखाया गया है कि ये गड्ढा बहुत खतरनाक है, इसके अंदर पहले भी 12-13 लोग गिर चुके हैं, तो आखिर इस गड्ढे को सीज क्यों नहीं किया गया? माना रिस्ट्रिक्टेड एरिया है, अंदर सीज करना कोई सेंस नहीं बनाता है, पर अब क्या करे, सब अलग अलग तरह के लोग होते हैं। अब सुभाष गड्ढे के अंदर गिर चुका है, वो बाहर कैसे आएगा, बाहर कैसे आएगा, कौन निकालेगा, वो सब आपको पोस्टर से ही पता चल जाता है। और यही इस मूवी की खासियत है कि इस मूवी में कुछ भी ऐसा छुपाने लायक नहीं है, पर फिर भी आप इस मूवी को देखते हो, एंजॉय करते हो, इस मूवी का एक एक्सपीरियंस ही अलग है। फर्स्ट हाफ की स्टार्टिंग से लेकर काफी कुछ चीजें मजेदार चलती है। सेकंड हाफ स्टार्ट होने से पहले ही चीजें सीरियस हो जाती है। इतनी इंटेंस सिचुएशन जहां पर एक लड़का जो कि गड्ढे में गिर चुका है, दोस्तों का हार्डकोर इमोशन कि भाई हमारा दोस्त गिर गया है, उसे बचाओ किसी भी तरह से, और वो चीजें इतनी रियल लगती है कि एक बार को आप कहोगे कि इनसे असली चेहरे कहीं नहीं मिलेंगे, except the real life Manjummel Boys. Movie का सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे हाईलाइटिंग पॉइंट है इस मूवी का सिनेमेटोग्राफी और इस मूवी के विजुअल्स। जिस तरह से गुना केव को पोर्ट्रे किया गया है, इतने डार्क सीन्स को कैप्चर किया गया है जो कि बहुत ही एस्थेटिक फील होती है, आंखों को काफी अच्छा लगता है। प्लस वो ड्रोन वाला सीन जहां पर उस चट्टान को बार बार दिखाया जाता है, वो भी काफी बढ़िया सीन था जो कि एक तरह से मौसम को बताता है कि अभी कैसा मौसम चल रहा है। स्क्रीन प्ले जो कि मूवी का सबसे बेस्ट है, 2 घंटे 15 मिनट की ये मूवी है, काफी कमाल की चीज आपको इस मूवी के अंदर देखने को मिलती है और बनाई गई है। इवन फर्स्ट हाफ मूवी का काफी डिफरेंट वाइब आपको देगा, अगर आप साउथ इंडिया की साइड से नहीं है तो, जो कि कहीं ना कहीं साउथ की मूवीज का सीक्रेट है और मलयालम मूवीज का भी एक सीक्रेट है कि ये चीजों को जैसे है वैसे ही रखते हैं, एकदम रूरल एरिया, वहाँ की ही लाइफस्टाइल, वहाँ की ही चीजें, मतलब ज्यादा ग्लैमर वगैरह नहीं दिखाते। एक नॉर्मल बंदा जो कि नॉर्मल जिंदगी जीता है, नॉर्मल काम पे जाता है। एक और बढ़िया चीज मूवी के अंदर, मूवी के ट्रांजिशन जो आप देखोगे, जिस तरह से प्रेजेंट से चीजें पास्ट के अंदर चली जाती है, जब वो बच्चे हुआ करते थे, गेम्स खेलते थे, और वो सारे ही जो बचपन वाले सीन थे उनसे सुभाष की कंडीशन को कंपेयर किया जाता है, या मैं कहूँ शोकेस किया जाता है। जैसे वो सीन जब सुभाष का बचपन वाला जो कैरेक्टर होता है वो कूदता है तालाब के अंदर और सीधा डेविल्स किचन के अंदर लैंड करता है, और लिटरली जब वो कंटिन्यूस तरीके से ऐसे ऐसे गिरता रहता है, वो सीन इतना स्कैरी था या फिर कह लो इतना ज्यादा डिस्टर्बिंग था कि आप देख भी नहीं पाओगे। एक सीन ये भी समझ आई कि जितने गंदी तरीके से वो नीचे गिरता हुआ जा रहा था, उतने ही शायद थोड़ी थोड़ी आसानी से वो ऊपर आ रहा था, क्योंकि जब आप उसको गिरता हुआ देखते हो तो आप समझते हो कि या तो वो जिंदा नहीं बचेगा या वो सिंगल पीस में नहीं रहेगा, टुकड़े हो जाएंगे। और यही कुछ चीजें मुझे ट्रॉमा फील करा देती है। अब सुभाष जैसा तो नहीं, पर ये सोचकर कि यार परिस्थिति कितनी खराब हो सकती है बंदे की कि उसे ये दिन देखना पड़ रहा है, और वही उसकी किस्मत इतनी अच्छी हो सकती है कि वो वापस जिंदा बाहर जाने वाला है अपने दोस्तों की बदौलत। एक्टर्स की परफॉर्मेंस टू the point बढ़िया लग रही थी देखने से। तो मैंने हिंदी डब में देखा है तो हिंदी डब कहीं कहीं थोड़ा मेच्योर सा था, मतलब कई बार लिपसिंग हो रही थी पर डायलॉग्स नहीं थे, जो कि इतने मल्टीपल कैरेक्टर्स है तो थोड़ा शायद डिफिकल्टी हुई होगी। और डिज्नी प्लस हॉटस्टार से मेरी ऐसी कोई खास उम्मीदें रहती नहीं है हिंदी डब से रिलेटेड। तो वही प्यार दोस्ती वाला इमोशन जो कि कहीं ना कहीं इस मूवी की एक नींव था, इस मूवी की एक रूट थी। मतलब जब सोच कर देखो ना, दोस्ती इतनी अटूट नहीं होती तो क्या होता, मरने तो साले को, हमें क्या करना, खुद ही नाच रहा था, हम क्या करें, आ गया ना स्वाद। और हाँ, मूवी का सबसे बढ़िया पार्ट मूवी का क्लाइमैक्स ही था, जब सुभाष फाइनली बाहर आ जाता है, सभी कैरेक्टर के आंखों में आंसू और चेहरे पर एक खुशी की मुस्कान। और आप नोटिस करोगे कि सेम आपके साथ भी वही चीज हो रही है, आंसू आए ना आए पर आप स्माइल जरूर कर दोगे। और वही कनमनी अनबोडू वाला जो गाना है वो कंटिन्यू होता है and it feels like magic.
போதும் என் மேனி தாங்கிக் கொள்ளும் உந்தன் மேனி தாங்காது செந்தேனே எந்தன் காதல் என்ன?
वैसे तो इस गाने का सेपरेटली काफी अलग मतलब है प्यार मोहब्बत से रिलेटेड, पर इस मूवी के अंदर ये एक गहरी दोस्ती वाला रिश्ता भी बताता है, ऐसा मूवी के डायरेक्टर खुद एक इंटरव्यू के अंदर बताते हैं। और हाँ, रिसेंट में हम जानते हैं कि अभी कमल हसन का एक इंटरव्यू आया था Manjummel Boys की टीम और उनकी कास्टिंग के साथ, तो Manjummel Boys मूवी को एक तरह से ट्रिब्यूट ही बताया जा रहा है कमल हसन को। और मूवी खत्म होते होते हम काफी कुछ रियल लाइफ पिक्चर्स देखते हैं Manjummel Boys की, एंड that's it. मेरे नजरिए में मैं इस मूवी को एक मस्ट वॉच मूवी कहूंगा if you are new in Malayalam cinema. मतलब मैंने भी इतना नहीं देखा है, बट मैंने जितना देखा है मैं बता रहा हूँ, काफी अच्छी मूवी थी। अगर आपको सर्वाइवल थ्रिलर ड्रामा मूवी देखनी पसंद है तो specially it's for you and it's for everyone यार, जो भी सिनेमा पसंद करता है उन सभी के लिए ये मूवी है। क्या पता आपको कुछ नए पर्सपेक्टिव्स देखने को मिले। तो आपने ये मूवी अब तक देखी या फिर नहीं देखी, अब तो ओटीटी पर आ गई है, देख लो फटाफट जाके। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, till then take care, bye bye.